करते है, movie start होती है, और हमें Dan और उसके family दीखती है, इसकी wife का नाम Beth होता है, और इसे एक लड़की होती है, जिसका नाम होता है Ellen, आज राट Dan और बेग, ये दोनों party में जाने वाले होते है, डैन एक लॉयर होता है जो publishing company के लिए काम करता है उनकी legal matters वेगरा वो सब समालता है यह party उनके firm के होती है जो अपने friends से मिलते है तो उनके साथ बाते करने लग जाता है बहुत उसकी friends के साथ बात करी होती है डैन जब अपने friends के साथ होता है तो एक लेड़ के लाइन मार रहा जाता है यह हमारी next man character है जिसका नाम होता है Alex Alex उसके friend को बहुत ही घट्या look देती है डैन ने देखकर हसने लग जाता है यह जब बार पर जाती है तो डैन भी वहाँ जाता है डैन अमरे friend के साथ था तो एलेक्स ने उससे भी देखा था वो फिर से इससे देखती है तो डैन और यहां मैं पता चलता है कि एलेक्स भी डैन की company में काम करती है डैन केता है कि मैं तो बहुत दिनों से वहाँ हूँ मैंने कभी तुम्हें वहाँ देखा नहीं एलेक्स कहती है कि अभी तीन-चारी हपते हुए है मैंने अभी-अभी जॉइन किया है डैन की wife Beth थोड़ी दे के लिए यहां अकेल आई है जब यह office पोचता है तो वहां Alex भी होती है इनके publishing company में एक बड़े writer ने politician के उपर एक character based किया था इसी वज़े से यह legal trouble में है डैन सही से किस तरह से इस case को लड़ना है इसकी strategy वगरा बनाता है कि मिटिंग खतम होने के बाद जब नीचे आता है तो बारिश गिर रहे होती है दैन के अमरेला भी टूट जाती है तो Alex उसे देखती है Alex उसके पास जाती है वो इसे चाता वगरा देती है दैन केता है कि बारिश कतब होने तक क्या हम coffee वगरा पी सकते है यह फिर दोनों एक hotel में आ जाते है एक दूसरे के अजीब-जीब कैस से discuss करे होते हैं और खूब हसरे होते हैं डैन केता है कि मेरे mother and father का duas हुआ था तो मेरी mother मुझे बोली थी कि तुम ही मुझे represent करो डैन केता है कि बड़ी मुश्किल से मैंने mother को convince किया था कि यह में नहीं कर सकता यह दोनों इस बर हसने लग जाते है कि lawyer बनना यह एक बड़ी responsibility है बहुत सारे चीजें आपको सिकरेट रखने पड़ती है एलेक्स पुछती है कि क्या तुम सिकरेट रखते हो यह इससे फ्लट कर रहे होती है डैन केता है कि आज तुम्हारे कोई date नहीं है एलेक्स भी कहती है कि मैंने उसे cancel कर दी है डैन को यह अच्छा लग रहा होता है एलेक्स पुछती है तुम्हारे वाइफ कहा गई है डैन केता है कि दो दिनों तक वो आपस नहीं आने वाली है एलेक्स कहती है कि तुम्हारे वाइफ बाहर गई है और तुम मेरे साथ लंच कर रहे हो डैन केता है इसे के साथ लंच करना कोई गलत बात नहीं है एलेक्स कहत सकते हैं यानि कि एक दूसरे के साथ वो आज रह सकते हैं से अप्वियस के लिए इसे यह घर पर आ जाते हैं रात में पार्टी में भी जाते हैं जब सुबह उती है तो दैन वहाँ से निकल जाता है रात में उसकी वाइफ का कॉल आया था पर इसने वह पिक अपनी वाइफ को वो फिर से call कर देता है यह दोनों एक दुसरे का हाल पुछते है तो इससे wife कहती है कि इसे और एक दिन लगने वाला है इसके जो बैटी है इसने यहां rabbit देखा है तो उसे अब rabbit भी चाहिए दैन इस पर मना कर रहा होता है इसका दैन उसे goodbye कर देता है और यह बेठा हुआ होता है तो इससे Alex का call आता है Alex इस पर cheat गयती है वो कहती है मुझे बिना बताय ही तुम चले गए दैन कहता है कि मैंने एक note छोड़ी थी एलेक्स को नहीं मिली होती है वो देखकर वो खुश हो जाती है एलेक्स फिर उसे कहती है कि अगर तुम चाहो तो तुम यहां आज आ सकते हो वो उसके lunch वगरा cook करने वाली होती है डैन कहता है कि मुझे बहुत सारे काम है एलेक्स कहती है कि काम तुम यहां भी कर सकते हो मैं तुमें कोई भी disturb नहीं करूँगे डैन भाहने बना रहा होता है कि उसे dog को एगरा भी बाहर लेकर जाना है पर एलेक्स मानती नहीं इसके बाद डैन और एलेक्स यह दोनों पार्क में आ चुके है और उसने dog भी लाया है यह हमें दिखता है यह दोनों पार्क में घुमते फेते हैं और बहुत मज़े करते हैं डैन भागते बागते गिर गया है और उसे heart attack आ रहा है इसा हो प्रिटेंड करता है एलेक्स बहुत ही डर जाती है एलेक्स को डरता हुआ देखकर वो उट जाता है और उस पर हसने लग जाता है एलेक्स फिर कहती है कि मेरे फादर भी इसी तरह से मरे थे मैं जब 7 साल की थी मेरे आखों के सामनी ऐसा भुआ था डैन कहते हैं मैं बहुत ही sorry हूँ अगर मुझे पता होता तो कभी मैं ऐसा joke नहीं करता अलेक्स फिर उस पर हसने लग जाती है वो कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो आफी भी जिन्दा है आज सही से रह रह डैन को बहुत ही awkward लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि अलेक्स बहुत अच्छा सा खाना वगरा कुक करती है यहाँ पर उन्होंने ओपेरा लगाया होता है डैन के फादर डैन जब बहुत ही छोटा था तब यह ओपेरा देखने के लिए उससे लेकर गए थे डैन कहता है कि इस ओपेरा के last में उस लेडी को जब उसका lover छोड़ कर चला जाता है तो यह बहुत ही बुरा होता है वहाँ में रोने ही लग गया था उसे अपने डैड के साथ ओपेरा जाने की यही एक अच्छी memory याद है एलेक्स ने भी यह ओपेरा देखा है और इसे भी यह बहुत मज़ा आया था अगर वो ऐसे मिलते रहे तो कितना अच्छा होगा डैन कहता है कि सही नहीं होगा इसकी वाइफ अब आ जाएगी और फिर से अलेक्स से कभी मिलने पाएगा एलेक्स कहती है कि मुझे तुम कॉल करना डैन भी उसे वादा करता है इसके बाद हम देखते है कि कि तुम्हारा आप काम हो चुका है तो डैरेक्ली तुम मुझे छोड़ कर चले जा रहे हो तुम मुझे ऐसा क्यों ट्रीट कर रहे हो डैन कहता है कि ये क्या तुम बात कर रहे हो हम दोनों ने डिसाइड किया था कि ये सिर्फ एक दो दिन की बात है क्या सही क्या गलत यह हम दोनों ने मिलकर डिसाइड किया है जब डैन वहाँ से जा रहा होता है तो एलेस उसे पास बुलाती है वो कहती है कि हमाँ फ्रेंड्स रहेंगे वो उसे हक करती है डैन उसे कहता है कि मैं बहुत ही सौरी हूँ अगर मैंने किसी भी वे में तुमें अपसेट किया होगा एलेस उसे छोट नहीं होती जब डैन उसके हाँ देखता है तो इसने अपने नस काट ली होती है एलेस फिर बहुत ही डर जाता है उसके हाँ पर पानी विगरा लगाता है उसे मलम पट्टी वेगरा करकर देता है राद भर वो यही रुखता है और सुबह होने के बाद उसे कहता है कि बिलिस तुम डॉक्टर के पास चले जाना इसके बाद यहाँ से निकल जाता है घर आने के बाद उसकी वाइफ को लगे यह घरी था इस वह जैसे सब बेड वेगरा वो डिस्टब कर देता है फ्रिज में जो सब खाना होता है वो सब कुट्टे को खिला देता है आफिस में आ जाने के बाद वो उसे सब कुछ मीटिंग्स अब कैंसल करनी पड़ती है और काम करना पड़ता है काम से जब वो वापस आता है तो अपनी वाइफ को हग करता है और कहता है यह तो बहुत मिस किया है उसने जो किया है इसका उसे पश्टावा आ रहा है रात में अपनी बेटी के साथ कार्ट सबकरा प्ले कर रहा होता है उसकी वाइफ उसे कहती है कि कब तुम चलने वाले हो ये दोनों गाव में एक अच्छा सा घर बाहा करने वाले होते है बेट उसे कब से कहे रहे होती है कि उसे देखने के लिए आना चाहिए पर इसे वक्त निमिल रहा होता अब डैन कहता है कि कल हम चलते है ये इस सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है जब ये घर वो देखते है तो उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है अब वो यहाँ शिफ्ट होने वाले होते है नेक्स ड़ा ओफ्रेस में डैन आता है तो वहाँ एलेक्स आई हुई होती है एलेक्स वहाँ कर उसे कहती है मैं बहुत ही सौरी हूँ मेरी वज़े से तुम्हें इतनी सारी तकलिफ लेनी पड़ी अगर दूसरा कोई होता तो मुझे वही छोड़ कर चला जाता डैन को अप्रेशेट करने के लिए एलेक्स ने दो ऑपेरा के टिकीट लाए हुए होते है वो उसके साथ ऑपेरा जाना चाहती है डैन केता है कि मुझे नहीं लगता कि यह कोई अच्छा इड़ा है एलेक्स फिर मान जाती है वो कहती है यहने तुम्हें आसपास देखती रहूंगे डैन उसे हग करता है और वहाँ से चली जाती है अब नेक्स दिन में हमें दिखता है कि डैन अपने फ्रेंड्स के साथ अच्छा सा टाइम गुजारता है पर एलेक्स अब बहुत ही डिस्टब हो चुकी है वो अपने घर में रो रही है और बहुत ही depressed मैसुस कर रही है नेक्स दिन डैन जब अपने office पर आता है तो Alex ने बहुत सारे call उसे लगाय हुए होते है Alex उसे कहते है कि मुझे लगा था कि तुम understand करती हो हम फिर से अभी बात नहीं कर सकते यह कहिकर वो phone रख देता है अपने secretary को बताता है कि अगर फिर से call है तो call उठाना मत रात में डैन अपने friend के साथ dinner कर रहाता है तो उसके घर पर call आता है इसकी wife पर call उठाती है और वहाँ से कोई भी बोलता नहीं डैन समझ जाता है कि Alex ने call किया था रात में घर में फिर से call आता है तो डैन इस बार उठाता है Alex उसे मिलने के लिए पुला रही होती है डैन कहता है कि मैं तुमसे नहीं मिल सकता अलस कहती है कि तुमारे wife को सब कुछ पता दोंगी अगर डैन चाहता है कि वो उसे कुछ भी ना पता है तो उसे उसे मिलने के लिए आना पड़ेगा डैन दुसरी दिन चब अलस से मिलने के लिए जाता है तो डैन कहता है कि हमारे wife जो भी था यह सब खतम हो चुका है तो मैं क्यों यह बात समझ में नहीं आती अलस कहती है कि तुम मुझसे ऐसा क्यों बरताओ करे हो डैन कहता है कि तुम अजीब बरताओ करे हो तुम्हें डॉक्टर के बास जाना चाहिए एलस कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हो डैन कहता है कि तुम मुझसे प्यार कैसे कर सकती हो तुम मुझे जानती भी नहीं एलस कहती है कि वो प्रेइनन्ट है वो इसे miscarriage हुआ था इस बार वो फिर से abortion करके chance ने रहने वाली है डैन केता है कि क्या तुम्हें समझ में आ रहा है कि क्या तुम कह रही हो ये जो decision है ये पूरे life के लिए हमारे decision है एलेस कहती है तुम्हारे बच्चे से तो अपने friend से वो बात करता है उसके friend से वो पूछ रहा होता है किस तरह की legal trouble में हो है उसका friend उसे कहता है कि अगर उसने कुछ charges वेगर अप्रेस किये तो तुम बड़े trouble में आ सकते हो एलेस जब डैन के घर पर call लगा दिये तो घर का number अब disconnect हो चुका है डैन जब घर पर आता है तो अलेक्स उसके घर पर पोच गई होती है वो बेट से पात कर रही होती है तो दोनों अच्छी friends बन जाती है बेट अलेक्स को डैन से introduce कराती है यहाँ बातो बातों में indirectly अलेक्स फिर से डैन को blackmail करती है कि वो सब कुछ बता सकती है रात में डैन अलेक्स के घर पर आता है वो बहुत ही angry होता है वो कहता है कि तुम कर क्या रही हो तुम्हें यह सब बन कर देना चाहिए अलेस के थी है कि यह बन नहीं होने वाला उसे धमके देता है कि अगर तुम मेरी वाइफ को कोजी बताऊगी तुम तुम मार दूँगा अब थोड़े दिन गुजर जाते है और डैन अब अपने नए घर में moving कर रहा है डैन की बच्ची को rabbit चाहिए था तो यह rabbit उसने बाइक किया है और उसे वो लेकर जा रहा होता है डैन अपने पार्किंग पर आता है तो अलेक्स ने उसकी गाड़ी वर एसल डाल दिया होता है डैन को अपने कार में एक टेप मिलती है यह टेप अलेक्स नहीं रखी हुए होती है यह टेप जब डैन लगाता है तो अलेक्स ने बोला होता है कि तुम्हें क्या लगा तुम्हें यह सब कर पाओगे और यहां से चले वी जाओगे यह मैं नहीं होने दूँगी अब तुम्हें मुझे accept करना पड़ेगा यह साथ ही तुम्हें लाइफ कारणी है यह तुम्हें accept कर लो जो भी सब तुम्हारी responsibilities है यह तुम्हें complete करनी पड़ेगी डैन अपनी कार में अपने नए घर में जा रहा होता है तो अलेक्स भी उसका पीछा करती है वो जहां रह रहा है और उसे मालूम पड़ चुका है अलेक्स जब अपनी बेटी को rabbit वगरा देता है तो यह सब family बहुत ही खुश है यह सब अलेक्स देख रही होती है डैन फिर हमें कहता है कि वो पुलिस के पास आ चुका है अगर हम फिर से कुछ action लेंगे तो फिर से वापस आ सकता है कुछ भी गलत हो सकता है उनके पास इतने अच्छे evidence वगरा भी नहीं है कि वो अलेक्स को arrest कर सके डैन कहता है कि अगर वो crime कर रही है तो इसमें अगर तुम उसे पकड़ लोगे तो हम उसे arrest कर सकते है डैन फिर वहाँ से चला जाता है डैन अपनी family के पास उसके parent के पास आता है डैन की बेटी का play होने वाला होता है तो अच्छे से lines वहरा बोल रही हुती है डैन अपनी family के साथ बहुत ही खुश होता है जब इस सब घर पर वापस आते है तो बेट कीचन में जाकर जब देखती है तो वहाँ एक बड़ा सा pot होता है इसने pot नहीं रखा था जब इसे खोल कर देखती है तो इसमें rabbit मरा हुँ होता है यह देखकर बहुत ही चिला थी है इसकी बेटी को भी इसका rabbit कही भी नहीं मिलता बेट अपनी बेटी को सुलाती है और डैन के पास आ जाती है वो डैन को कहती है कि है पुलिस को कॉल करना चाहिए डैन कहता है कि अभी नहीं मुझे तुमसे कुछ बात करनी है डैन कहता है कि क्या तुम्हें वो औरत याद है जो मारे घर पर आई थी बेट समझ जाती है कि इसका उसके साथ अफेर चल रहा था डैन उसे सौरी वेगरा कहता है वो उसे पुछती है कि क्या तुम उसके पैर में हो डैन कहता है कि नहीं इस सिर्व एक रात की बात थी बेट एंग्री हो जाती है और रने भी लग जाती है कहती है कि ऐसा कैसे तुम कर सकते हो डैन उसे कहता है कि इस घर में रहना अफ सेफ नहीं है तुम थोड़े दिनों के लिए अपने पैरंस की हाथ चली जाओ डैन रात में एलेक्स को कॉल करता है उसे कहता है कि मैंने अपनी वाइफ को सब कुछ बता दिया है अब तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर सकती है एक दिन बेट अपनी बेटी को स्कूल से लेने के लिए जाती है तो उसकी बेटी उसे कही भी नहीं मिलती है वहां कि एक लेडी से जब वो पूछती है तो कही थी कि मुझे लगा कि तुम अपनी बेटी को लेकर चली गई होगी, यानि कि इसकी बेटी एलेस के साथ गई होती है, एलेक्स डैन की बेटी को रोलर कोस्टर वेकर सब जगा लेकर जाती है, बेट अब बहुत डिस्टर हो च जाता है, यह बहुत ही चीड गया होता है, एलेक्स को वो मारने लग जाता है, उसका गला दबाने वाला होता है, यह उसे मारने ही वाला होता है, पर यह अपना माइंड चेंज कर लेता है, एलेक्स भी चाकु लेती है, और उस पर चलाने वाली होती है, पर एलेक्स को वो कं पर वो कहीं भी नहीं मिली, बैट उपर होती है और शावर ले रहे होती है, तो वहाँ एलेक्स आ जाती है, एलेक्स कहती है कि डैन ने मुझे गुडबाई केनी कोशिश की थी, पर वो एक कल करनी पाया, हम दोने एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, हम एक दूसरे को ऐसे सकते हैं, वो बैट को कहती है कि तुम ही हो इन सब के लिए responsible, क्या तुम्हें लगता है कि मैं समझने पा रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तुम उसे मुझे से दूर कहीं और लेकर जाना चाती हो, मैं होने ने दे सकती, इसके पास चाको होता है, और बैट पर वो वार करने बन कर देती है, डैन जब जेन की सास लेता है, तो एलेक्स फिर से उट जाती है, यह डैन को मारने वाले होती है, तब यह बैट ने गन लाई होती है, इस गन से वो एलेक्स को मार देती है, पुलिस वहाते है, वह सब सिच्वेशन उन्हें बताई जाती है, डैन को कोई भी यह जो मूवी की एंडिंग थी, यह लास्ट मूवीम पर चेंज कर दी थी, एक्चुल में जब जापान में इस मूवी की सिनिंग होई थी, तो इसमें अलग सींस थे, अल्टरनेट एंडिंग में हम देखते हैं, कि एलेक्स सुसाइड कर लेती हैं, और इस सुसाइड करने के दैन को फ्रेंब कर देती है, यह यह मूवी की दो इंडिंग से, जिसमें पहले में डैन अपनी फैमिली के साथ अच्छे से रह सकता है, और दूसरे में डैन जियुक्त ही अच्छे लगी, यह जो प्रेंगनन थी, तो उसे उसका कुछ सोसना चाहिए था, पर कभी बी उसने एसा नहीं किया, डैन के जो decisions थे, ये गलत थे, वो इसके लिए भूगतना पढ़ना चाहिए था, अगर Alex के suicide में दिखाई जाती है, और डैन फ्रेम हो चुका है, और वो जेल में चला गया है, तो ये परफेक्ट एंडिंग हो सकती थी, जो original एंडिंग है, ये भी somewhat acceptable है, अगर आप अपने आपका खैल रखिया है, ये जियर है,